नमस्कार, आप सभी का स्वागत मौसम खबर में। मैं हूं मुकुल शर्मा। मौसम खबर में आपको बताएंगे देश के किन हिस्सों में गरज के साथ चलेंगी तेज हवाएं और कहां कहां हो सकती है मूसलाधार या जोरदार बारिश। लेकिन आइए सबसे पहले नजर डालते हैं मौसम की बड़ी खबर पर। कहां कहां से मौसम की जो बड़ी खबरें हैं वो निकल कर आ रही हैं। और जो पहली बड़ी खबर है वो है उत्तराखंड से, जहां पे गिना चुने हिस्सों में ही भारी बारिश के आसार बनते हुए नजर आ रहे हैं। इसके साथ साथ अगर बात की जाए उत्तर प्रदेश की तो यहां भी कहीं कहीं जोरदार बारिश की संभावना जताई गई है मौसम विभाग द्वारा। और खासतौर से नजर डालें अगर तटीय आंध्र प्रदेश पर तो यहाँ भी इक्का दुक्का इलाकों में तेज बारिश हो सकती है, इस तरह का अनुमान जताया गया है। वहीं असम की भी अगर बात की जाए तो बिजली की चमक के साथ यहाँ पर तेज हवाएं चलने की संभावना जताई गई है। साथ ही मराठवाड़ा की भी अगर बात करें तो यहाँ भी बिजली की चमक के साथ तेज हवाएं चल सकती हैं। अब आइए बुलेटिन में आगे बढ़ते हैं और नजर डाल लेते हैं मौसम पूर्वानुमान में देश के कौन से ऐसे हिस्से हैं जहां पर चेतावनी जारी की गई है। इस मैप के जरिए आपको हम बताने की कोशिश करते हैं। देखिए कहीं पर चेतावनी है या नहीं है, जो अलग अलग रंग इसमें आप देख पा रहे हैं। सबसे महत्वपूर्ण है जो केसरिया रंग है, इस बात का सूचक के सावधान रहने की बात कही गई, यानी चेतावनी इसको हम मान सकते हैं। खासतौर से अगर हम उत्तराखंड की बात करते हैं या पूर्वी उत्तर प्रदेश की बात की जाए, तटीय यहाँ पर आंध्र प्रदेश की हम बात करें तो लगातार भारी बारिश का जो अनुमान है वो इन क्षेत्रों के लिए जताया गया है मौसम विभाग द्वारा। जबकि अगर बात की जाए जो पीला रंग आप देख पा रहे हैं पूर्वोत्तर राज्यों की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे बिजली की चमक के साथ कहीं कहीं पर तेज हवाएं चल सकती हैं। इसके साथ ही अगर बात की जाए यहाँ दक्षिण भारत में ना सिर्फ केरल तमिलनाडु की बात करें तो यहाँ भी कुछ एक जगह बारिश का अनुमान जताया गया है। और साथ ही मध्य भारत में भी आप देख सकते हैं कई जगह यहाँ भी जोरदार बारिश का अनुमान जताया गया है। बारिश की स्थिति आई और विस्तार से आपको बता देते हैं। सबसे पहले उत्तर पश्चिम भारत की अगर बात की जाए तो ना सिर्फ पश्चिमी उत्तर प्रदेश, पूर्वी उत्तर प्रदेश अधिकतर जगह यहाँ बारिश हो सकती है। इसके साथ साथ उत्तराखंड की अगर बात करें तो यहाँ भी अनेक जगह बारिश का अनुमान जताया गया है। साथ ही हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजधानी दिल्ली की अगर बात करें तो यहाँ कई जगह बारिश होगी, जबकि जम्मू कश्मीर, लेह लद्दाख में भी कहीं कहीं बारिश हो सकती है। जबकि पंजाब में फिलहाल बारिश का कोई अनुमान नहीं जताया गया है। लेकिन सबसे अधिक बारिश उत्तर प्रदेश में आपने देखा। इसके साथ ही इसके जो लगा हुआ राज्य है बिहार की अगर बात की जाए तो बिहार में भी अधिकतर जगह बारिश हो सकती है। साथ ही झारखंड और ओडिशा की हम बात करें, आगे पश्चिम बंगाल की बात की जाए तो यहाँ अनेक जगह बारिश होगी। पूर्वोत्तर राज्यों में भी आप देख सकते हैं ना सिर्फ अनेक जगह बल्कि कई जगह भी कई राज्यों में बारिश की संभावना जताई गई है। दक्षिण भारत में अंडमान निकोबार की अगर बात की जाए, तटीय आंध्र प्रदेश की हम बात करें, अधिकतर जगह यहाँ बारिश का अनुमान जताया गया है। तो वहीं केरल, तमिलनाडु, कर्नाटका के अलग अलग हिस्सों की अगर बात की जाए तो यहाँ भी कई जगह बारिश हो सकती है। वहीं तेलंगाना में भी अनेक स्थानों पर बारिश का अनुमान है, तो रायलसीमा में भी कहीं कहीं बारिश की संभावना जताई गई है।
मध्य भारत की आइए स्थिति जान लेते हैं। सबसे पहले अगर पूर्वी मध्य प्रदेश की हम बात करें तो यहाँ अधिकतर जगह बारिश हो सकती है, जबकि पश्चिमी मध्य प्रदेश, विदर्भ और छत्तीसगढ़ की बात करें तो यहाँ अनेक जगह बारिश का अनुमान है। इसी तरह मराठवाड़ा और मध्य महाराष्ट्र में भी कई जगह बारिश होगी, तो पूर्वी राजस्थान, गुजरात और साथ ही कोंकण, गोवा में भी कहीं कहीं बारिश की संभावना जताई गई है। अब बात करते हैं पिछले 24 घंटों के दौरान मौसम की चाल कैसी रही, यानी कहां कहां जो बारिश है वो दर्ज की गई। उत्तर पश्चिम भारत में आप देख सकते हैं हिमाचल प्रदेश और पूर्वी उत्तर प्रदेश की अगर बात की जाए, इस तरह का अनुमान जताया गया था। इन दोनों जगहों पर जो बारिश की स्थिति है वो पिछले 24 घंटों के दौरान दर्ज की गई मौसम विभाग के अनुसार, और पहले से ही इस तरह का अनुमान जताया गया था कि जो बारिश की संभावना है वो बनी रह सकती है। तो खासतौर से उत्तर पश्चिम भारत के ना सिर्फ अगर पहाड़ी क्षेत्रों में हिमाचल प्रदेश की हम बात करें, मैदानी क्षेत्रों में भी, जबकि पूर्वी भारत में आप देख सकते हैं अधिकतर जगह बारिश और उसके साथ साथ तेज हवाएं दर्ज की गई हैं। फिर चाहे बिहार की हम बात करें, झारखंड, ओडिशा, गांगे पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, लगातार न सिर्फ बारिश बल्कि तेज हवाएं यहां दर्ज हुई। तो वहीं अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, त्रिपुरा में भी बारिश दर्ज की गई। दक्षिण भारत में लक्षद्वीप की बात की जाए, अंडमान निकोबार की हम बात करें, केरल, तमिलनाडु, यहां भी जो बारिश है वो दर्ज की गई। जबकि तटीय आंध्र प्रदेश में आप देख सकते हैं बारिश के साथ साथ तेज हवाएं भी चली। तो वहीं तेलंगाना, कर्नाटका के अलग अलग हिस्सों की अगर बात की जाए, रायलसीमा की बात करें तो यहाँ भी पिछले 24 घंटों के दौरान बारिश दर्ज की गई। मध्य भारत की स्थिति क्या रही है, आइए इस पर भी नजर डाल लेते हैं। आप देख सकते हैं मध्य महाराष्ट्र की अगर बात की जाए या फिर मध्य प्रदेश की हम बात करें तो यहाँ भी बारिश दर्ज हुई पिछले 24 घंटों के दौरान। लेकिन छत्तीसगढ़ में आप देख सकते हैं बारिश और उसके साथ साथ तेज हवाएं भी यहाँ पे दर्ज की गई हैं पिछले 24 घंटों के दौरान। तो जाना आपने क्या स्थिति रही है मौसम की। फिलहाल मौसम खबर में हम यहाँ रुक रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक से लौटेंगे तो आपको बताएंगे और क्या कुछ खास रहेगा मौसम में। आप बने रहिए दूरदर्शन किसान पर।
Come on boys, let's go practice.
अरे रुक यार, मेरे बैंक अकाउंट में गलत एंट्री का प्रॉब्लम हो गया।
अरे तो बैंक को कंप्लेन करना।
बैंक को लिखे एक महीना हो गया है, बट वो गुगली पे गुगली डाले जा रहा है।
तो आरबीआई के बैंकिंग लोकपाल को इन्फॉर्म करो।
रुक, मैं समझाता हूँ। जैसे क्रिकेट में थर्ड अंपायर, वैसे ही आरबीआई का बैंकिंग ऑम्बुड्समैन। आरबीआई कहता है अगर बैंक आपकी कंप्लेंट को एक महीने में नहीं सुलझाता तो आप आरबीआई के कंप्लेंट मैनेजमेंट सिस्टम पर ऑनलाइन कंप्लेंट कर सकते हैं। ये आरबीआई का आसान तरीका है आपकी कंप्लेंट सुलझाने का, और वो भी फ्री।
आरबीआई कहता है, जानकार बनिए, सतर्क रहिए।
ब्रेक के बाद आप सभी का एक बार फिर स्वागत मौसम खबर में। अब आइए बुलेटिन में आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं लगातार देश के कई हिस्सों में ना सिर्फ बारिश और गरज के साथ जो तेज हवाएं दर्ज की गई हैं, उसके बाद तापमान में किस तरह का बदलाव जो है दर्ज किया गया है, तापमान का हाल कैसा रहा है, इसके बारे में जानकारी आपको दे दें। पहले बात करते हैं अधिकतम तापमान में आए बदलाव की। आप देख सकते हैं यहाँ पर गांगे पश्चिम बंगाल और ओडिशा की अगर हम बात करें तो अधिकतम तापमान यहाँ पर 1 से 3 डिग्री सेल्सियस कम दर्ज किया गया, यानी गिरावट जो है वो यहाँ अधिकतम तापमान में दर्ज हुई है सामान्य तापमान के मुकाबले। साथ ही गुजरात की एक बात की जाए, छत्तीसगढ़ की हम बात करें तो यहाँ भी करीब 1 से 3 डिग्री सेल्सियस कम दर्ज किया गया अधिकतम तापमान सामान्य तापमान के मुकाबले। वहीं आप देख सकते हैं असम मेघालय की अगर बात करें तो यहाँ अधिकतम तापमान में इजाफा दर्ज किया गया है। 3 से 5 डिग्री सेल्सियस यहाँ जो तापमान है वो ज़्यादा दर्ज हुआ है पिछले 24 घंटों के दौरान। और इसी के साथ ही अगर बात की जाए खासतौर से मध्य महाराष्ट्र, विदर्भ, तो यहाँ आप देख सकते हैं अधिकतम तापमान करीब 1 से 3 डिग्री सेल्सियस अधिक दर्ज हुआ, इजाफा यहाँ भी देखा है अधिकतम तापमान में दर्ज किया गया है। जबकि सबसे अधिक तापमान जो है वो आप देख सकते हैं लगातार दर्ज हुआ पश्चिमी राजस्थान के गंगानगर में 38.4 डिग्री सेल्सियस तापमान दर्ज हुआ। और अब आइए आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं न्यूनतम तापमान में आए बदलाव की क्या स्थिति रही है। आप देख सकते हैं पंजाब की बात करें, हिमाचल प्रदेश और साथ ही उत्तराखंड, तो यहाँ न्यूनतम तापमान करीब 3 से 5 डिग्री सेल्सियस ज़्यादा दर्ज किया गया, यानी इजाफा जो है वो न्यूनतम तापमान में यहाँ पर देखा गया है पिछले 24 घंटों के दौरान सामान्य तापमान के मुकाबले। इसके साथ ही अगर नजर डालते हैं खासतौर से हरियाणा, राजधानी दिल्ली, उत्तर प्रदेश की बात की जाए तो यहाँ आप देख सकते हैं 1 से 3 डिग्री सेल्सियस का जो इजाफा है वो यहाँ भी दर्ज हुआ है न्यूनतम तापमान में सामान्य तापमान के मुकाबले पिछले 24 घंटों के दौरान। और खासतौर से अगर बात की जाए पूर्वी राजस्थान की, पश्चिमी मध्य प्रदेश की, तो यहाँ भी न्यूनतम तापमान जो है उसमें इजाफा हम देख पा रहे हैं, करीब 1 से 3 डिग्री सेल्सियस ज़्यादा रहा है ये सामान्य तापमान के मुकाबले। और साथ ही अगर बात करें सबसे कम तापमान की तो आप देख सकते हैं पश्चिमी मध्य प्रदेश के रायसेन में दर्ज हुआ और तापमान रहा 19 डिग्री सेल्सियस। तो जाना आपने किस तरह का बदलाव ना सिर्फ अधिकतम बल्कि न्यूनतम तापमान में दर्ज किया गया है। लेकिन देश के प्रमुख शहरों की अगर हम बात करते हैं, देश भर में अधिकतम और न्यूनतम तापमान की स्थिति क्या दर्ज की गई है, आइए इस पे भी डालते हैं नजर। और इसी के साथ ही मौसम खबर में यहां वक्त तो चला एक और छोटे से ब्रेक का। ब्रेक से लौटेंगे तो आपको बताएंगे और क्या कुछ खास रहेगा मौसम में। आप बने रहिए दूरदर्शन किसान पर।
ये भूमि सर्वधर्म समभाव की भूमि है।
काफिरों को उनकी औकात जरूर दिखाना।
आस्था का मूल्य प्राणों से अधिक होता है लुटेरे। फिर मरने के लिए तैयार हो जाओ।
रूल सिर्फ हमारे रिलीजन करे, उस इंडिया का नामो निशान को मिटा देंगे।
अब कोई भी मंदिर, किला या मस्जिद का निर्माण नहीं हो सकता।
हमारी सहायता कीजिए, धर्म परिवर्तन करने के लिए विवश किया जा रहा है।
इतने समय से हम सभी धर्मों के साथ शांतिपूर्वक रह रहे थे।
अब समय आ गया है
इन पशुओं को
खदेड़ भगाने का,
जिन्होंने धूर्तता की सीमा को पार कर दिया है।
जीत या हार के लिए नहीं, हम अपने अस्तित्व के लिए लड़ेंगे।
ब्रेक के बाद आप सभी का एक बार फिर स्वागत दूरदर्शन किसान पर। आप देख रहे हैं मौसम खबर और आइए अब बुलेटिन में आगे बढ़ते हैं। आपको बताते हैं देश के प्रमुख शहरों में वायु गुणवत्ता की स्थिति क्या दर्ज हुई है वायु गुणवत्ता सूचकांक के आधार पर। जी हाँ, वायु गुणवत्ता का हाल कैसा रहा है, प्रमुख शहरों में कौन सी श्रेणी में दर्ज की गई है वायु गुणवत्ता, ये आपको बता दें। राजधानी दिल्ली की अगर बात की जाए 132 रहा गुणवत्ता सूचकांक, जो कि एक संतोषजनक श्रेणी में यहाँ पे नजर आई। और खासतौर से पुणे की अगर हम बात करें 43 दर्ज हुआ गुणवत्ता सूचकांक, जो कि बहुत अच्छी श्रेणी हम मान सकते हैं गुणवत्ता सूचकांक के आधार पर। मुंबई की भी अगर बात की जाए तो 64 रहा गुणवत्ता सूचकांक, जो कि एक अच्छी स्थिति हम देख पा रहे हैं यहाँ पर, अच्छी श्रेणी यहाँ पर नजर आई। कोलकाता की अगर बात की जाए तो ये 36 दर्ज किया गया, जो कि बहुत अच्छी स्थिति मानी जा सकती है गुणवत्ता सूचकांक के आधार पर। बेंगलुरु में 111 दर्ज हुआ, जो कि संतोषजनक श्रेणी में यहां नजर आई वायु की गुणवत्ता। इसके साथ ही पटना की अगर बात की जाए तो 41 दर्ज हुआ गुणवत्ता सूचकांक, जो कि बहुत अच्छी स्थिति हम देख पा रहे हैं यहाँ पर, बहुत अच्छी श्रेणी में नजर आई। जबकि हैदराबाद की अगर बात की जाए तो ये 67 दर्ज हुआ, जो कि अच्छी श्रेणी के अंतर्गत हमें यहाँ पे नजर आई वायु गुणवत्ता। अब आइए आगे बढ़ते हैं, नजर डालते हैं पर्यटन पूर्वानुमान में हमारे पर्यटन स्थलों पर किस तरह का मौसम रहेगा। सबसे पहले जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं बुधवार से लेकर शनिवार तक क्या स्थिति यहाँ पे नजर आ रही है। आप देख सकते हैं चारों ही दिन जो बादल हैं वो जरूर छाए रहेंगे, लेकिन इनके बरसने की संभावना बेहद कम। इस बीच अगर अधिकतम तापमान पर नजर डालें तो ये करीब 17 से 18 डिग्री सेल्सियस रहेगा, तो वहीं न्यूनतम तापमान करीब 4 से 5 डिग्री सेल्सियस के आसपास बने रहने का अनुमान जताया गया है मौसम विभाग द्वारा। अब आइए आगे बढ़ते हैं, हिमाचल प्रदेश के कुल्लू की अगर हम बात करें तो देखिए कुल्लू में बुधवार को आपको जो बारिश की स्थिति है वो सीधे तौर पर नजर आ रही होगी, इस तरह का अनुमान भी जताया गया है। वहीं गुरुवार और शुक्रवार की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बिजली की चमक और गरज के साथ जो बौछारें हैं वो जरूर पड़ती हुई नजर आ रही हैं। जबकि शनिवार में एक बार फिर से सीधे तौर पर जो बारिश की स्थिति है वो हम यहाँ देख सकते हैं। और ऐसे में अधिकतम तापमान की अगर बात की जाए तो ये 28 से 30 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहेगा, तो वहीं न्यूनतम तापमान भी आपने जाना। ओडिशा के पुरी की अगर बात की जाए, देखिए पुरी में बुधवार से लेकर शनिवार तक चारों ही दिन जो बारिश की स्थिति है वो यहाँ बनती हुई नजर आ रही है। ऐसे में थोड़ा सा सावधान आपको रहना होगा। यहाँ पर अधिकतम तापमान जो है उसमें इजाफा हम देख पा रहे हैं, 28 से 33 डिग्री सेल्सियस पर यह पहुंच सकता है, जबकि न्यूनतम तापमान करीब 23 से 26 डिग्री सेल्सियस के आसपास बने रहने का अनुमान जताया गया है अगले 4 दिनों के लिए। तो जाना आपने पुरी में किस तरह का मौसम आपको मिलेगा। वहीं बात असम के सिलचर की अगर करें, देखिए सिलचर में भी जो बारिश की स्थिति है वो नजर आ रही है। बुधवार से लेकर शनिवार तक चारों ही दिन बारिश जो है उसका सामना आपको यहाँ करना पड़ सकता है, जबकि अधिकतम तापमान जो है करीब 32 से 35 डिग्री सेल्सियस रहेगा और न्यूनतम तापमान करीब 25 से 26 डिग्री सेल्सियस के आसपास बने रहने का अनुमान जताया गया है। कोई ज़्यादा बदलाव जो है तापमान में नहीं, लेकिन चारों दिन जो बारिश है उसका सामना आपको यहाँ करना पड़ सकता है। अब आइए आगे बढ़ते हैं। सिक्किम के गंगटोक की अगर बात की जाए तो यहाँ भी आप देख पा रहे होंगे बारिश की स्थिति बनती हुई नजर आ रही है। बुधवार से लेकर शनिवार तक चारों ही दिन जो बारिश है उसका अनुमान यहाँ के लिए जताया गया है। ऐसे में अधिकतम तापमान की हम बात करें तो 20 से करीब 23 डिग्री सेल्सियस रह सकता है, तो न्यूनतम तापमान भी करीब 16 से 17 डिग्री सेल्सियस के आसपास बने रहने का अनुमान जताया गया है मौसम विभाग द्वारा। तो ये तो बात हुई गंगटोक की। अब आइए आगे बढ़ते हैं। आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा की अगर बात की जाए, विजयवाड़ा में भी आप देख सकते हैं ना सिर्फ बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार चारों ही दिन बारिश की जो स्थिति है वो बनती हुई नजर आ रही है। और ऐसे में अधिकतम तापमान पर अगर नजर डालें तो करीब 30 से 32 डिग्री सेल्सियस के बीच में रह सकता है, तो वहीं न्यूनतम तापमान भी करीब 24 से 26 डिग्री सेल्सियस के आसपास बने रहने का अनुमान जताया गया है। यानी 2 डिग्री सेल्सियस के आसपास ही जो बदलाव है वो हम जरूर तापमान में देख सकेंगे। जबकि तमिलनाडु के तिरुचिपल्ली की अगर बात की जाए तो यहाँ भी आप देख सकते हैं बुधवार से लेकर शनिवार तक जो बारिश का दौर है वो नजर आ रहा है चारों ही दिन, और अधिकतम तापमान जो है करीब 32 से 33 डिग्री सेल्सियस रह सकता है, जबकि न्यूनतम तापमान करीब 24 से 25 डिग्री सेल्सियस बने रहने का अनुमान जताया गया है। यानी तापमान में कोई ज्यादा बड़ा बदलाव नहीं है, लेकिन बारिश का सामना आपको यहां भी करना पड़ेगा अगले 4 दिनों के दौरान। तो जाना आपने क्या स्थिति रह सकती है। आइए आगे बढ़ते हैं। मध्य प्रदेश के सांची की अगर हम बात करें तो देखिए सांची में बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार एक जैसी स्थिति नजर आ रही है। जो बादल हैं वो जरूर कुछ एक जगह छाए हुए रहेंगे, लेकिन इनके बरसने की संभावना फिलहाल कम है। और ऐसे में अगर अधिकतम तापमान की हम बात करते हैं तो ये करीब 32 से 33 डिग्री सेल्सियस के आसपास रह सकता है, जबकि न्यूनतम तापमान करीब 23 से 24 डिग्री सेल्सियस के आसपास बने रहने का अनुमान जताया गया है अगले 4 दिनों के लिए। और बात अगर की जाए यहाँ पे राजस्थान के माउंट आबू की, तो आप देख सकते हैं माउंट आबू में भी बुधवार, गुरुवार 2 दिन सीधे तौर पर जो बारिश की स्थिति है वो यहाँ बनती हुई नजर आ रही है, जबकि शुक्रवार, शनिवार में बारिश नहीं है, लेकिन बादल जो हैं वो जरूर छाए रहेंगे कुछ एक जगहों पर। और इस बीच अगर अधिकतम तापमान हम देखें तो करीब 23 से 24 डिग्री सेल्सियस रह सकता है, जबकि न्यूनतम तापमान अगले 4 दिनों के दौरान 16 डिग्री सेल्सियस के आसपास बने रहने का अनुमान जताया गया है भारत मौसम विज्ञान विभाग द्वारा। तो जाना आपने किस तरीके से लगातार जो मौसम है उसमें बदलाव हम देख पा रहे हैं, और इसी बदलाव की वजह से हमारे जो किसान हैं उनको कभी कभी सोचना पड़ता है कि कौन सा कृषि कार्य वो कर सकते हैं, लेकिन मौसम को ध्यान में रखते हुए हमारे जो किसान हैं वो फिलहाल कौन कौन से कृषि कार्य कर सकते हैं, आइए इसके लिए नजर डाल लेते हैं हमारी खास रिपोर्ट पर।
पंजाब में कपास की चुनाई करें, यहीं धान के खेत की देखभाल करते रहें। किसान अमरूद की रुपाई करें, साथ ही लीची की भी रुपाई कर ले। इस समय ब्रोकली की रुपाई की जा सकती है। पंजाब में फूल गोभी की रुपाई के लिए समय उचित है। इसी तरह पत्ता गोभी की रुपाई कर सकते हैं। किसान आलू की बुआई कर ले, वहीं पालक की बुआई करते रहे। इसके अलावा शलगम बोए, वहीं किसान गाजर की बुआई कर ले।
पंजाब में धनिये की बुआई कर सकते हैं। किसान तोरई की भी बुआई करें। तोरई के खेत में समय समय पर सिंचाई करते रहें। यहाँ संतरे की रुपाई कर ले। उत्तर प्रदेश में आलू की बुआई करें। इसके साथ ही तोरई की बुआई कर सकते हैं। तोरई के खेत में निराई और गुड़ाई करें। अभी धान की कटाई कर ले। किसान अरहर के खेत से खरपतवार निकाले। उत्तर प्रदेश में मक्के की कटाई का समय उपयुक्त है। किसान नींबू की रुपाई कर ले। यहाँ सरसों की बुआई के लिए खेत तैयार कर सकते हैं। इसके अलावा मटर की बुआई करें। उत्तर प्रदेश में मूंग में कीट लगने की संभावना बनी हुई है। ऐसे में मूंग में कीटों से बचाव के लिए कृषि विशेषज्ञों की सलाह से कीटनाशक छिड़के। इसी तरह उड़द में कीटों से बचाव के लिए कृषि विशेषज्ञों की सलाह से कीटनाशक का छिड़काव कर सकते हैं।
तो जाना आपने कौन कौन से कृषि कार्य आप कर सकते हैं मौसम को ध्यान में रखते हुए। अब आइए आगे बढ़ते हैं और आज की फसल में आपको जानकारी देते हैं शलजम की खेती के बारे में, इसकी कौन सी अच्छी किस्में हैं जिनका चयन आप कर सकते हैं और अच्छी खेती इसकी इस मौसम में भी आप कर सकते हैं।
शलजम को वैसे तो सभी तरह की मिट्टी में बोया जा सकता है, लेकिन दोमट मिट्टी सबसे उत्तम होती है। शलजम के खेत से जल निकासी की समुचित व्यवस्था जरूरी है। पूसा कंचन, पूसा श्वेता और पंजाब श्वेत, पूसा स्वर्णिमा और स्नोबॉल इसकी प्रमुख किस्में हैं। 1 हेक्टेयर खेत के लिए 3 से 4 किलोग्राम बीज पर्याप्त होता है। बुआई कतारों में करें, लेकिन बरसात के मौसम में मेड़ों पर लगाना ज्यादा अच्छा रहेगा। कतार से कतार की दूरी 30 से 45 सेंटीमीटर यानी 1.5 से 2.5 हाथ रखें, जबकि बीज से बीज की दूरी 10 से 15 सेंटीमीटर यानी आधे से पौना हाथ। बुआई के 8 से 10 दिन बाद पहली सिंचाई करें। उसके बाद जरूरत पड़ने पर 10 से 12 दिन के अंतराल पर पानी देते रहें। बोने के 25 से 30 दिन बाद मिट्टी चढ़ा दें। इसकी 2 से 3 निराई और गुड़ाई करनी पड़ती है। शलजम में व्हाइट रस्ट, सर्कोस्पोरा, पीला रोग, ऑल्टरनेरिया और पर्ण अंगमारी जैसी बीमारियां हो सकती हैं। शलजम में माहू, मूंगी, बालदार कीड़ा, सुंडी, आरा मक्खी और डायमंड बैक मोथ जैसे कीट भी हमला कर सकते हैं।
तो जाना आपने कैसे आप शलजम की खेती कर सकते हैं, लेकिन जानकारी का होना बेहद ज़रूरी है और किसी वजह से अगर आप ये जानकारी नहीं देख पाए हो तो आपको बता दें आपके पास एक और विकल्प है। आपकी टीवी स्क्रीन पर QR code जो है वो दिखाया जा रहा है, जिसे आप स्कैन करें। इसके बाद आप पहुंचेंगे DD Kisan के यूट्यूब चैनल पर और यहाँ ये सारी जानकारी अब आप मौसम खबर के साथ कभी भी कहीं भी ले सकेंगे। तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में बस इतना ही। मौसम की ताज़ा जानकारियों के साथ फिर होंगे हाजिर। मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।